नमस्कार, जय हिंद। आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है आपके अपने YouTube प्लेटफॉर्म राजस्थान मौसम में। आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएँ। किसान भाइयों, बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसमें बताएँगे आज राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम, कहाँ कहाँ पे बारिश होने की संभावना रहेगी। इसके साथ ही बताएँगे आपके ज़िले के बारे में भी जानकारी। तो आप सभी किसान भाई से निवेदन रहेगा, video को अंत तक देखिएगा, video को लाइक कर दीजिएगा। आपका अपना चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। किसान भाइयों, आज भी राजस्थान के कई सारे जिलों में मौसम विभाग ने भारी बारिश की संभावना जताई है, उनके बारे में विस्तार से बताया जाएगा। साथियों, कल हमारे जालोर में इंटरनेट सेवाएँ बंद थी, तो इस कारण से मैं आपके लिए video लेकर नहीं आ पाया, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। चलिए बात करते हैं सबसे पहले मौसमी सिस्टमों की। तो ट्रफ रेखा काफ़ी उत्तरायण हो चुकी है और राजस्थान के लगभग मध्य भागों से होकर गुजरने की आज संभावनाएं बन रही हैं। अभी जब सुबह साढ़े चार बजे हम video को बना रहे हैं तो ये कोटा संभाग से होते हुए इस तरह से अजमेर संभाग और फिर बीकानेर संभाग के गंगानगर से होते हुए इस तरह से गुजर रही हैं। लेकिन आगामी 24 घंटों के अंदर इसके और ज़्यादा दक्षिणायन होने की संभावना है और इस तरह से जोधपुर और जैसलमेर से होकर इस तरह से गुजरने की संभावना रहेगी। और साथ ही जो डिप्रेशन है वो लो प्रेशर सिस्टम के रूप में अब बदल चुका है और मध्य प्रदेश के लगभग पूर्वी भागों के आसपास में पहुंच चुका है और ये काफ़ी तेज़ी से मूव कर रहा है, यानी बहुत तेज़ गति से आगे बढ़ रहा है। तो इसका प्रभाव आज राजस्थान के पूर्वी भागों के ऊपर विशेष तौर पे देखने को मिलेगा, जहां पे कई सारे स्थानों पे भारी बारिश जैसी गतिविधियां आज देखने को मिलने वाली हैं, जिसमें जयपुर से लेकर भरतपुर संभाग, कोटा संभाग, अजमेर संभाग, उदयपुर संभाग और जोधपुर संभाग के कुछ दक्षिणी भाग रहेंगे। यहाँ पे भारी बारिश जैसी गतिविधियां आज देखने को मिलने वाली हैं, उनके बारे में भी विस्तार से आगे इसी video में बताया जाएगा। और साथ ही कोटा और भरतपुर संभाग के कुछ जिलों में अभी सुबह सुबह बारिश की गतिविधियां हैं वो भी चालू हो चुकी हैं। आज स्वतंत्रता दिवस है तो इस कारण से मैं video को जल्दी बना रहा हूं, क्योंकि मैं विद्यालय में पढ़ाता हूं तो, तो वहां पर भी मुझे अभी सुबह छः बजे से पहले पहले पहुंचना है। तो इस कारण से सबसे पहले आपके लिए अपडेट डाल रहा हूं, फिर उसके बाद मैं वहां पे जाऊंगा। आइए राजस्थान के मैप के थ्रू विस्तार से जानते हैं कि आज कहाँ कहाँ पे कितनी बारिश होगी। साथियों, आज सबसे ज़्यादा जो प्रभावित क्षेत्र रहने वाला है इस डिप्रेशन और लो प्रेशर सिस्टम के कारण वो रहने वाला है पूर्वी राजस्थान का भाग, जिसमें मैंने यहाँ पे लाल कलर में ये घेरा दर्शाया है, जिसमें कोटा संभाग, भरतपुर संभाग, जयपुर संभाग और उदयपुर संभाग के कई सारे भाग रहेंगे। वही अजमेर और जोधपुर संभाग के भी कुछ दक्षिणी भाग रहेंगे। यहाँ पे भी भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिलने वाली हैं, जिसमें कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ के कई सारे स्थानों पर भारी से अति भारी बारिश की संभावना रहेगी। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा वैसे वैसे यहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। शाम के समय में विशेष तौर पे कोटा संभाग के कई सारे स्थानों पे भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ आज देखने को मिलने वाली हैं। वही बात करते हैं सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, दौसा, अलवर, जयपुर, टोंक। साथियों, इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में भी आज हल्की से मध्यम तो कुछ स्थानों पर तेज मूसलाधार भारी बारिश की संभावना रहेगी और ये बारिश का दायरा है आज बड़े क्षेत्र में रहने की संभावनाएं बन रही हैं और यहाँ पे कई सारे स्थानों पे 50 एम एम से लेके अच्छी और 90 एम एम के आसपास में बारिश भी देखने को मिलेगी। तो इक्का दुक्का स्थान ऐसे भी रहेंगे जहाँ पे भारी से अति भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिलेगी, जिसमें 110 से लेके 120 एम एम के आसपास में भी बारिश की गतिविधियां दर्ज की जाएगी। बात करते हैं अजमेर, भीलवाड़ा, नागौर। साथियों, इन जिलों की बात करते हैं, इन जिलों में आज अच्छी खासी बारिश देखने को मिलेगी और विशेष तौर पे अजमेर, भीलवाड़ा से लेके कुछ नागौर के भाग है, कुछ जोधपुर और बीकानेर के दक्षिणी भाग है। ये वाला भी एक बेल्ट आज बनेगा जहाँ पे भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिलने वाली है, क्योंकि ट्रफ रेखा इन्हीं क्षेत्रों से होकर गुजरेगी और इस कारण से आज शाम के समय और आज रात्रि के समय यानी लगभग शाम के सात बजे के बाद में विशेष गतिविधियां यहाँ पे देखने को मिलने वाली हैं। नागौर, जोधपुर, बीकानेर, पाली और साथ ही कुछ भीलवाड़ा, अजमेर के भाग हैं, चित्तौड़गढ़, बूंदी, कोटा, झालावाड़ी के भाग हैं। यहाँ पे कई सारे स्थानों पे भारी और भारी से अति भारी बारिश की संभावनाएं बन रही हैं। जैसे जैसे आज दिन आगे बढ़ेगा, रात होगी और रात के बाद में कई सारे स्थानों पे आज भारी बारिश की संभावनाएं बन रही हैं। जैसे जैसे आज शाम होगी तो शाम के बाद में जोधपुर संभाग और बीकानेर संभाग के भागों में भी बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। बात करते हैं भीलवाड़ा, चित्तौड़ और डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, उदयपुर, राजसमंद, पाली और सिरोही। साथियों, इन जिलों की बात करते हैं, इन जिलों में भी आज भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलने वाली हैं। कई सारे स्थानों पे 70 से लेकर 90 एम एम के आसपास में भी बारिश की गतिविधियां हैं वो देखने को मिलेगी। लो प्रेशर सिस्टम मैंने कहा काफ़ी तेज़ गति से आगे बढ़ रहा है, तो आज मध्य रात्रि के आसपास में ये राजस्थान के लगभग पूर्वी भागों यानी कोटा संभाग के आसपास में पहुंचने की संभावना है और कल से इसका असर पूरे राजस्थान के ऊपर देखने को मिलेगा। बहुत तेज मूसलाधार बारिश की संभावनाएं कल, परसों और 18 तारीख के आसपास में बन रही है, यानी आगामी 16, 17 और 18 तारीख को राजस्थान के कई सारे स्थानों पर भारी से अति भारी बारिश की संभावनाएं बन रही है। वैसे आज भी राजस्थान के कई सारे स्थानों पर भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी और आगामी तीन दिनों के अंदर ये राजस्थान के कई सारे बांधों को लबालब करेगा और साथ ही राजस्थान की कई सारी नदियां हैं वो भी तेज़ गति से बहने की संभावनाएं बन रही है। निचले स्तरीय कई सारे क्षेत्र रहेंगे जहाँ पे जल भराव जैसी स्थिति भी रहेगी। हमने तीन दिन पहले ही आपको इसके बारे में अपडेट दे दिया था कि राजस्थान में जिस तरह से 2017 में भयंकर बारिश हुई थी, वैसी ही बारिश की गतिविधियां इस बार 15, 16, 17 और 18 अगस्त के आसपास में होने की संभावना है। बिल्कुल वो समय आ चुका है।
आज से बारिश की गतिविधियाँ चालू हो जाएगी और कल इसका प्रभाव और ज़्यादा देखने को मिलेगा। बात करते हैं जालोर, बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर। साथ ही इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में हल्की से मध्यम खंड बारिश की संभावना रहेगी। तो कुछ स्थानों पर झड़ी जैसी स्थिति भी आज शाम के समय और आज रात्रि के समय देखने को मिलेगी, जिसमें विशेष तौर पर जालोर, बाड़मेर, कुछ जोधपुर के दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी विभाग है, यहाँ पे झड़ी जैसी स्थिति है। आज रात से ही चालू हो जाएगी बूंदाबांदी वाली स्थिति और कल यहाँ पे दिन भर बारिश की गतिविधियाँ होती रहेगी। उनके बारे में भी आगामी मौसम बुलेटिन में आपको समय समय पे बताया जाएगा। बात करते हैं बीकानेर संभाग की, तो बीकानेर संभाग के कई सारे स्थानों पे आज खंड बारिश की संभावना रहेगी और कुछ स्थानों पे तेज मूसलाधार खंड बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिल सकती हैं, जिसमें बीकानेर से लेकर चूरू, हनुमानगढ़, बीकानेर के भाग रहेंगे। यहाँ पे कई सारे स्थानों पे तेज मूसलाधार बारिश की संभावना रहेगी। वही झुंझुनू और सीकर की बात करें तो यहाँ पे भी भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ आज होने की संभावना रहेगी। यानी विशेष प्रभाव है आज पूर्वी राजस्थान के ऊपर देखने को मिलेगा और यहाँ पे कई सारे स्थानों पे सत्तर से लेकर नब्बे एम एम के आसपास में बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। वही बात करते हैं पश्चिमी राजस्थान और कुछ हनुमानगढ़ और ये वाला जो भाग है यहाँ पे भी लगभग चालीस से लेके साठ एम एम के आसपास में बारिश की गतिविधियाँ हो जाएगी। और साथ ही पश्चिमी राजस्थान की जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर के कुछ भाग हैं, यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे लगभग 20 एम एम के आसपास में बारिश होने की संभावना। इस तौर पे यहाँ पे अगले 12 घंटों के अंदर 20 एम एम के आसपास में बारिश की गतिविधियाँ दर्ज की जाएगी। फिर उसके बाद में बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी हो जाएगी और आज रात्रि से यहाँ पे भी कई सारे स्थानों पे तेज मूसलाधार भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। तो साथ ही मिलता हूँ अगले अपडेट में दोपहर को ढाई बजे। तब तक के लिए मुझे आगे दीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।